क्या टूल्स है स्केलर रिप्रेजेंट और वेक्टर रिप्रेजेंट करने के लिए, एक एग्जांपल से इसे बहुत अच्छे से समझते हैं। So let's jump to the next page. यहाँ पे कुछ हम एग्जाम्पल करते हैं, एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल्स, ठीक है, वेक्टर्स के। Let's say कि हम अभी बात कर रहे हैं फोर्स की, तो एक डब्बा मैंने निकाला, ठीक है, ये एक डब्बा है, ठीक है, इस डब्बे के ऊपर मैं फोर्स लगाना चाहता हूँ, ठीक है। हम अभी ये समझ लेंगे कि वेक्टर क्वांटिटी क्या है और उसका रिप्रेजेंटेशन, उसको एक्सप्रेस कैसे करेंगे इन टर्म्स ऑफ मैथमेटिक्स। कोई भी चीज़ फिजिक्स में देखना, हम इक्वेशन लिखते हैं। Equation is nothing but mathematics. Equation is like a grammar. जैसे ग्रामर पता होना ज़रूरी कोई भी भाषा बोलने के लिए, वैसे भी किसी क्वांटिटी को या किसी फिजिकल सिग्निफिकेंस को इक्वेशन में लिखना बहुत ज़रूरी होता है उसको समझाने के लिए, ठीक है। सो मैथ्स से ही फिजिक्स समझाया जाता है, इसलिए हमारे पास इक्वेशन होते हैं। इसके ऊपर मैं फोर्स लगा रहा हूँ फाइव न्यूटन का, ठीक है, ऑलराइट। और एक सेम एग्जाम्पल हम लेते हैं, एक सेम एग्जाम्पल हम लेते हैं यहाँ पे, बस मैं फोर्स का डायरेक्शन चेंज कर देता हूँ, यहाँ लगा रहा हूँ फाइव न्यूटन, ठीक है। <coughs> तो डायरेक्शन बोल, बोलना क्यों जरूरी है? क्योंकि अगर मैं फाइव न्यूटन का फोर्स ऑब्जेक्ट के ऊपर लगा रहा हूं तो हो भी सकता है कि फाइव न्यूटन का फोर्स मैं लेफ्ट से राइट की तरफ लगाऊं ताकि ऑब्जेक्ट यहां मूव हो जाए। हो भी सकता है कि फोर्स मैं राइट से लेफ्ट की तरफ लगाऊंगा तो बॉडी यहां पे मूव होगी। तो बॉडी कहां मूव हो रही है वो बताने के लिए इसको, इस क्वांटिटी को हम वेक्टर क्वांटिटी कहते हैं, ठीक है। तो मैं अगर लिखूंगा कि मैंने फोर्स लगाया फाइव न्यूटन का, ठीक है, कहां लगाया, हम लिखेंगे टुवर्ड्स राइट। मैंने कहां फोर्स लगाया, टुवर्ड्स राइट, ठीक है। मतलब ये जो फाइव न्यूटन लिखा है वो क्या लिखा है मैंने, इसका मैग्नीट्यूड लिखा है, और जो ब्रैकेट के अंदर हमने ये चीज मेंशन की है टुवर्ड्स the right, ये क्या इंडिकेट कर रहा है, ये डायरेक्शन बता रहा है। तो फोर्स को हमने लिखा उसका मैग्नीट्यूड और उसके डायरेक्शन के फॉर्म में, लेकिन ये बहुत ही लेमैन के लैंग्वेज में लिखना हो गया, ठीक है। साइंटिफिक फिजिक्स के लैंग्वेज में उसे ऐसा नहीं लिखा जाता। पहले हम सेकंड एग्जाम्पल को भी क्लियर कर ले ताकि हम इसको एक्यूरेटली कैसे लिखते हैं मैथमेटिकली वो समझेंगे। वो हमारा सबसे, सबसे पहला पॉइंट होगा वेक्टर अंडरस्टैंडिंग का। <coughs> मैं खांस लूं थोड़ा सा। <coughs> यस, सो फाइव न्यूटन का फोर्स मैं लगा रहा हूं, कहां लगा रहा हूं, मैं लगा रहा हूं towards the left, towards left. हम ऐसा बताएंगे, इससे इंफॉर्मेशन मिली कि ये मैग्नीट्यूड है और ये क्या है, ये डायरेक्शन है, ठीक है। लेकिन एक्चुअली में रिप्रेजेंटेशन जब हम करते हैं, representation of vector quantity, representation of वेक्टर क्वांटिटी। जैसे कि फोर्स ऊपर हमने लिखा वो भी एक वेक्टर क्वांटिटी है ना, मानते हो नहीं मानते हो? हमने एक एग्जांपल कौन सा लिया है, फोर्स का। फोर्स कैसी क्वांटिटी है भाई? वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है, जिसको डायरेक्शन भी है और मैग्नीट्यूड भी होता है, करेक्ट। जो हमने यहाँ पे इस एग्जाम्पल से ये जो लिखा है उसको हमें प्यूरिफाई करना है, एक्चुअल रिप्रेजेंटेशन के फॉर्म में लिखना है, ठीक है। तो जब हम इसे किसी भी, किसी भी क्वांटिटीज़ को लिखते हैं, जैसे कि यही एग्जाम्पल को हम यहाँ से कॉपी कर लें, यहाँ से अगर हम कॉपी कर लेते हैं इस एग्जाम्पल को ताकि टाइम सेव हो जाए, और इसको मैं अगर रिप्रेजेंट करूँ कि फोर्स फाइव न्यूटन का किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर लग रहा है, so how we can mention, तो F is a symbol for force, that's obvious. इसके ऊपर एक एरो दे देते हैं, इक्वल टू एरो देगा तो बता सकेंगे कि ये वेक्टर रिप्रेजेंटेशन हो रहा है इसका। इज इक्वल्स टू कितना फोर्स लगाया मैंने, फाइव न्यूटन का, किस डायरेक्शन में लगाया, उस डायरेक्शन के लिए हम एक ऑलरेडी रिकमेंडेड सिंबल यूज करते हैं, वो होता है आई कैप, फाइव आई कैप। मैं अभी आई कैप और एरो के बारे में बात करने वाला हूं, ठीक है। अगर यही एग्जाम्पल को लिखते हैं वेक्टर रिप्रेजेंटेशन में तो लिखेंगे F is equals to, arrow हमेशा राइट में ही रहेगा, तुम फोर्स यहां लगाओ या यहां लगाओ, ये ऊपर जो एरो है वो एरो का डायरेक्शन चेंज नहीं होगा, वो बाय डिफॉल्ट डायरेक्शन उसका वही होता है टुवर्ड्स the right, ठीक है। इज इक्वल्स टू, ये एरो डायरेक्शन रिप्रेजेंट नहीं करता, ये सिंबॉलिकल रिप्रेजेंटेशन है कि वेक्टर ऐसे लिखा जाता है, वेक्टर के ऊपर राइट में जाने वाला एरो है, इसका मतलब है कि तुम इसे वेक्टर फॉर्म में लिख रहे हो। ढेर सारी बातें करेंगे, सभी चीजों के ऊपर क्लैरिटी मिलेगी, सुनो बात को। इस एग्जाम्पल को जब हम लिखेंगे तो मैंने लिखा फाइव और इसका डायरेक्शन लिखेंगे माइनस आई कैप, क्योंकि फोर्स में निगेटिव एक्स एक्सिस के अलोंग लगा रहा हूं। अगर इसको तुम विजुअलाइज कर पाओ कोऑर्डिनेट एक्सिस के अलोंग, तो मैंने अगर इसको ओरिजिन माना तो मैंने यहाँ से राइट डायरेक्शन में, मतलब पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में फोर्स लगाया, तो पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में जब किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर हम फोर्स लगाते हैं उसको आई कैप सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं। पीछे लगा रहा हूं मतलब मैं निगेटिव एक्स एक्सिस के अलोंग फोर्स लगा रहा हूं, तो हम उसको माइनस आई कैप से रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। और उसके आगे उसका यूनिट लिख देना, न्यूटन न्यूटन, ठीक है। This is the basic representation जब हम फोर्स को लिखते हैं, ठीक है। यस, ये तो एक सिंपल सी बात इसके अंदर हमने की। इसके और एक दो एग्जाम्पल हम लिखते हैं ताकि हमें ये आई कैप क्या होता है उसकी जानकारी मिले और उसकी एक दो इंफॉर्मेशन मैं और दे सकूं, ठीक है। एक एग्जाम्पल लेते हैं, let's take another example, example two over here. कोई बिल्डिंग है, कोई बिल्डिंग है, ठीक है, नीचे उसके पार्किंग से कोई बच्चा बॉल ऊपर फेंक रहा है with a velocity of 2 metre per second. इसको मुझे वेक्टर फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है कि ये जो वेलोसिटी 2 मीटर पर सेकेंड है अपवर्ड डायरेक्शन में <clears throat> कहाँ फेंक रहा है, वो ऊपर फेंक रहा है। तो वेलोसिटी मुझे बताओ कौन सी क्वांटिटी है भाई, वेलोसिटी बोल सकते हो क्या कौन सी क्वांटिटी है? It's a vector quantity, right. Speed scalar quantity होती है। On the contradictory speed is a scalar quantity, ठीक है। स्पीड बताने के लिए <clears throat> डायरेक्शन की जरूरत होती है। हमारे गाड़ी का स्पीडोमीटर ले लो, कितने, कितनी स्पीड है गाड़ी की, 80 किलोमीटर पर आवर, बस इंफॉर्मेशन खत्म। तो स्पीड के लिए मैग्नीट्यूड काफी होता है, वेक्टर के लिए वैसा नहीं, वेलोसिटी के लिए वैसा नहीं होता। वेलोसिटी बताने के लिए हमें डायरेक्शन भी बताना जरूरी होता है। सो अभी के लिए समझ लो velocity is a vector quantity, उसका रिप्रेजेंटेशन कैसे करना है वो जानते हैं, ठीक है। सो कोई भी वेक्टर क्वांटिटी का रिप्रेजेंटेशन कैसा होगा उसकी आइडिया हम यहाँ ले रहे हैं, उसको रिप्रेजेंटेशन कैसे करते हैं वो हम लिखते हैं, ठीक है। सो, मैंने यहाँ पे लिखा कि वेलोसिटी अपवर्ड डायरेक्शन में जा रही है, तो एक सिंबल इसके लिए है two J cap metre per second. Velocity को मैंने वेक्टर फॉर्म में लिखा, this is the vector representation, this is vector represent. किसका वेक्टर रिप्रेजेंटेशन है? इस बॉल की सिचुएशन का। कैसे सिचुएशन है बॉल की? बॉल जा रहा है ऊपर, तो उसके लिए मैंने जे कैप लगा दिया। कितने स्पीड से, कितने वेलोसिटी से जा रहा है? 2 मीटर पर सेकेंड से, तो ये 2 से यहां रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। तो जे कैप हम समझ गए, ठीक है। तो ये आई जे क्या है उसको हम यहां पे समराइज कर लेते हैं शॉर्ट में। नोट हम यहां लिखेंगे, what is mean by this I J K. हम एक कोऑर्डिनेट एक्सिस यहाँ पे ड्रॉ करते हैं। Let me draw one coordinate axis, this is X axis, this is Y axis. अभी जेड तो प्लेन के बाहर टू डी प्लेन में दिखा तो नहीं सकता, तो हम इसको थोड़ा टिल्ट करके यहाँ बता देते हैं। Let's say this is the Z axis, ये जेड एक्सिस है, ठीक है, परपेंडिकुलर टू ईच अदर, ठीक है। ये और ये एक दूसरे के कैसे हैं? Perpendicular. X Y Z axis एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते ही नहीं होते यार। सो वो हमने यहाँ दिखाया, ठीक है। सो अगर कोई क्वांटिटी, क्वांटिटी <clears throat> जैसे कि स्पीड, फोर्स, वेलोसिटी, कोई भी कोई पार्टिकल की हमें बतानी है, तो उसका डायरेक्शन बताने के लिए कोई पार्टिकल, जैसे कि ये कोई पार्टिकल है, ये अलोंग एक्स डायरेक्शन चल रहा है, तो अलोंग एक्स डायरेक्शन जब चलेगा तो हम अलोंग एक्स डायरेक्शन ये वर्ड नहीं यूज करते, हम एक सिंबल उसके लिए रिप्रेजेंट करते हैं। वो सिंबल होता है आई और उसके ऊपर टोपी, उसको कैप बोलते हैं, आई कैप। इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं आई कैप, ठीक है, कैप मतलब टोपी वाली कैप, ठीक है। इसका मीनिंग क्या होता है बता रहा हूं। अगर कोई क्वांटिटी वाई डायरेक्शन में जाती, कोई जैसे कि ये सिचुएशन में बॉल कहाँ जा रहा था, ऊपर जा रहा था, सो बॉल ऊपर जा रहा है तो ये ऊपर वाला वर्ड तो साइंटिफिक नहीं हुआ, ठीक है। अलोंग वाई डायरेक्शन जा रहा है ये भी ठीक ठाक हुआ। एक्चुअल में हम उसे कहेंगे कि the ball is moving along J cap direction, along J cap direction. तो कोई ऑब्जेक्ट अगर अपवर्ड डायरेक्शन में जाता है या अलोंग वाई डायरेक्शन जाता है तो उसके डायरेक्शन के लिए सिंबॉलिकल रिप्रेजेंटेशन होता है जे कैप, ठीक है। कोई ऑब्जेक्ट बाहर आ रहा है, out of the plane, in this direction आ रहा है कोई, तो उसके लिए हम एक लेटर यूज करते हैं, that is called as K cap, that is called as K cap, ठीक है। आई कैप में यहां लिख दूं तो हमें पता चला कि आई जे कैप कुछ होता है, अभी और डिटेल में बताऊंगा, उसको यूनिट वेक्टर कहते हैं by the way. I J cap कुछ होता है वो डायरेक्शन बताता है, ठीक है। जैसे हम रोड पे चलते हैं, एरो दिखा होता है, ऐसा करके इधर एरो मतलब लेफ्ट में जाना है, ऐसा करके एरो इधर की तरफ है मतलब राइट में मुड़ना है, ठीक है। वो सिंबॉलिकल रिप्रेजेंटेशन हुआ, ठीक है। वही यहाँ पे मीनिंग है आई जे कैप का, ठीक है। यहाँ पे जे कैप मतलब मैंने टू को जे से मल्टीप्लाई किया तो नंबर चेंज नहीं होना चाहिए ना, मतलब डायरेक्शन बतानी है। जे कैप का काम क्या है, डायरेक्शन बताने का काम है उसका, ठीक है। तो मैंने टू इंटू जे कैप लिखा है तो जे कैप का मैग्नीट्यूड वन होगा, जे कैप का मैग्नीट्यूड वन होगा, इसका मतलब है कि इसको किसी भी मैग्नीट्यूड, किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करोगे तो वो नंबर चेंज नहीं होना चाहिए। जैसे कि थ्री, एक एग्जांपल ले रहा हूं, थ्री इंटू वन करोगे तो थ्री ही मिलेगा, एट इंटू वन करोगे तो एट ही मिलेगा। वैसे ही हम किसी भी मैग्नीट्यूड को आई जे के से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो नंबर हमारा चेंज नहीं होना चाहिए, बस उसका डायरेक्शन पता चलना चाहिए। इसी के लिए ही हमने आई जे के का इस्तेमाल किया है, इसीलिए इसका नाम देखोगे तो उसका नाम होता है यूनिट वेक्टर। तो यहां पे हम एक नोट लिखेंगे, हम एक नोट लिखेंगे, नोट ये I comma J comma K are called as unit vectors. Unit vectors, vector का मतलब क्या है, डायरेक्शन। यूनिट मतलब उसका मैग्नीट्यूड वन है, मतलब किसी भी संख्या को एक से गुणा करोगे तो वो नंबर चेंज नहीं होगा। When you multiply any number by one then the number does not change. वैसे ही आई जे के क्या है, एक यूनिट वेक्टर है whose purpose is to show the direction of vector quantity, वेक्टर क्वांटिटी, ये पहली बात इसकी कि ये डायरेक्शन बताएगा। इसका मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड इसका वन होगा, मतलब किसी भी क्वांटिटी से इसे मल्टीप्लाई करोगे तो वो नंबर चेंज नहीं होगा, उसका डायरेक्शन बस बताएगा ये। Magnitude of unit vector is one, unit vector is one, ठीक है, ये इसकी बात हुई, ठीक है। अभी सवाल ये आएगा कि कोई ऑब्जेक्ट, लेट से नेक्स्ट एग्जांपल के ऊपर चलते हैं, क्या मैं आगे चलूं? ये क्लियर है तुम लोगों को? नेक्स्ट स्लाइड पे चलोगे? यस और नो में रिप्लाई चाहिए मुझे, yes no,
Yes sir.
Yes sir.
Okay right, thank you.
Yes sir.
Let's take another example, example three. Example से ही समझना बहुत सही होता है फिजिक्स के अंदर, कभी भी डायरेक्टली डेफिनेशन वहाँ से स्टार्ट करोगे तो बोरिंग सा मेथड हो जाएगा वो, ठीक है। सर अगर कोई पार्टिकल ऐसे चल रहा है तो, कोई पार्टिकल है, पार्टिकल माने कोई भी ट्रक, गाड़ी, आदमी, तो इतने नाम लेने से अच्छा हम कहते हैं कोई पार्टिकल, ठीक है। कोई पार्टिकल अगर साइकिल मान लेते हैं, हमारा इस बार पार्टिकल है साइकिल, साइकिल जा रही है ऊपर, ठीक है, ये पोजीशन से ये पोजीशन जा रही है साइकिल, ठीक है। तो इसका रिप्रेजेंटेशन कैसे होगा? इसकी जो पोजीशन है या उसका जो रास्ता है चलने का, उसको वेक्टर फॉर्म में कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? मान लो यहाँ पे इसके कोऑर्डिनेट दिए हैं कि ये जो पोजीशन है ये ओरिजिन, ओरिजिन है, मैं थोड़ा ओरिजिन पीछे दिखा दूँ ताकि तुम लोगों को एक क्लैरिटी मिले। यस, अगर इसको कोऑर्डिनेट एक्सिस सिस्टम में देखा जाए, कोऑर्डिनेट एक्सिस सिस्टम हम काफी बार यूज इस्तेमाल करेंगे चीजों को बताने के लिए कि मान लो कि ये कोई गाड़ी है, गाड़ी जा रही है ऊपर, ठीक है, इस गाड़ी की पोजीशन हमें दी है ये one comma two, one comma two किसी कोऑर्डिनेट एक्सिस पे ये गाड़ी अभी खड़ी है यहाँ पे। कोऑर्डिनेट एक्सिस समझते हो ना तुम लोग, मतलब इसका एक्स एक्सिस का कोऑर्डिनेट है वन, वाई एक्सिस का कोऑर्डिनेट क्या है टू, ये समझते हो ना, ठीक। जब गाड़ी यहाँ पे आएगी, when the bicycle इकडं आली, बाइसिकल जेव्हा इथं आली सेकंड पोजीशनला, ए पोजीशन पासून बाइसिकल आ गई अभी बी पोजीशन पे, यहाँ पे उसके कुछ कोऑर्डिनेट लिखते हैं हम कि मान लो थोड़ा ऊपर आ गई, ये आ गई थ्री और कॉमा फाइव, ठीक है, मतलब उसका पोजीशन एक्स एक्सिस से है थ्री और वाई एक्सिस ओरिजिन से है फाइव, ठीक है। ये तो काफ़ी नॉमिनल तरीका हुआ, बचपन में हम ऐसा लिखते थे, कोई पार्टिकल की पोजीशन यहाँ से लिखते थे, ठीक। जब हम इसको वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे, इसका रास्ता जो है चलने का, इसको अगर हम वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे कैसे लिखेंगे, ठीक है।
ये हमने क्या लिया, ये एग्जाम्पल लिया इसकी पोजीशन बताने के लिए, ठीक है। तो वैसे ही पोजीशन वेक्टर बोल के एक टर्म होती है, एक टर्म होती है जिसको हम कहते हैं पोजीशन वेक्टर। तो मैं यहाँ पे एक हेडिंग ओपन कर देता हूँ, एग्जाम्पल से कॉन्सेप्ट समझा रहा हूँ। Representation of position vector, representation of position vector, ठीक है। मतलब इसकी पोजीशन बतानी, एक एरो निकालना है हमें, वेक्टर निकालना है, एक वेक्टर। लेट्स से कि एस एक वेक्टर है, एस एक वेक्टर है, वेक्टर माने उसकी ये पोजीशन से वो पोजीशन की तरफ उसका डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड बताएगा ये वेक्टर का मतलब यहाँ पे क्या है, बहुत सिंपल है, अगर तुम गौर करके सुनोगे मुझे तो बहुत सिंपल लगेगा, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक ये कोई एस वेक्टर मैंने लिखा है, ये एस वेक्टर क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, गाड़ी की इनिशियल पोजीशन यहाँ पे है, फाइनल पोजीशन यहाँ पे है, ये जो एरो की लेंथ है वो उसका मैग्नीट्यूड बता रहा है, और ये जो एंगल थीटा है वो किस डायरेक्शन में चल रहा है वो दो इंफॉर्मेशन बता रहा है एक वेक्टर ये। तो वो जो एस वेक्टर है मैं इसको एक बार फिर से यहाँ पे ड्रॉ कर देता हूँ, ये एस वेक्टर है, राइट। हमने इसको लिखा था बचपन में, हमने लिखा था वन कॉमा टू, इसकी ए पोजीशन थी यहाँ पे, इसकी बी पोजीशन यहाँ पे थी, तो हमने लिखा थ्री कॉमा फाइव। तो हम इसकी पोजीशन बता रहे थे कि वन कॉमा टू पे वो इनिशियली था, ये इनिशियली यहाँ पे था और उसकी फाइनल पोजीशन यहाँ पे है। जब हम इसको CLASS 11 में मतलब अभी पढ़ेंगे तो उसको हम कहेंगे कि इसकी ये पोजीशन वेक्टर बताओ, इसको पोजीशन वेक्टर के टर्म में मुझे बताओ, तो उससे बहुत इंफॉर्मेशन निकलती है। पोजीशन वेक्टर का मतलब क्या है कि इसकी लेंथ कितनी है और कितने एंगल पे ये खड़ा है, ये दो चीजें बताएगा पोजीशन वेक्टर, ठीक है। अभी देखो मैं एक सवाल पूछता हूं, मुझे डिस्टेंस बताओ, distance between A and B, distance between A and B, A to B कैसे निकालते थे? कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री या कोई टॉपिक था तुम्हें क्लास 10 में, उसके अंदर था ये शायद से। A B is equals to, तुम ऐसे अंडर रूट में लिखते थे, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, और ये अंडर रूट में इसकी वैल्यू डालोगे तो उसका मैग्नीट्यूड मिल जाएगा, मतलब कितना लेंथ है वो मिल जाएगा तुम्हें, मतलब डिस्टेंस मिल जाएगा ए टू बी, ठीक है।
Yes sir. Hmm x two minus x one square plus y one minus.
जब हम इसको वेक्टर फॉर्म में रिप्रेजेंट करेंगे, हम इसे सॉल्व नहीं कर रहे अभी, वेक्टर फॉर्म में रिप्रेजेंट करेंगे, ये टेंथ स्टैंडर्ड में हम रिप्रेजेंट कर रहे थे, इलेवेंथ स्टैंडर्ड में हम इसको कैसे बात करेंगे, इसको हम लिखेंगे पोजीशन वेक्टर। नाम क्या दिया हमने इसे, पोजीशन वेक्टर। दसवीं कक्षा तक क्या पढ़ते थे इसको, distance between two points A and B, ठीक है। पोजीशन वेक्टर कैसे लिखोगे, ठीक है।
पोजीशन वेक्टर है ए बी, ठीक है। इस एस को हटा देते हैं हम, कोई भी सिंबल यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम ए बी और उसके ऊपर ऐसा एरो लिखेंगे, ठीक है। <coughs> अभी क्या करेंगे, x two minus x one ही करना है। हमने यहाँ पे लिखा x two minus x one, ठीक है। Distance between x and initial position final position का एक्स कोऑर्डिनेट का डिस्टेंस लिया, डिफरेंस लिया हमने, और आई कैप आगे लिख देना है, बीच में लिखना है प्लस, बीच में क्या लिखना है प्लस। ये रिप्रेजेंटेशन ऐसे लिखने का तरीका होता है ये। प्लस मैंने लिखा यहाँ पे y two minus y one j cap, x y coordinate ही दिखा रहे हैं हम। अगर जेड कोऑर्डिनेट दिखाते तो मैं प्लस करके z two minus z one k cap भी लिखता, लेकिन वो हमने यहाँ दिखाया नहीं है, ठीक है। मैं कहना क्या चाहता हूँ अभी समझ में आएगा। तो ये ए बी वेक्टर है, ए बी वेक्टर, तो मुझे बताओ इसका एक्स टू मतलब x two coordinate final coordinate कितना है थ्री, और एक्स वन मतलब इनिशियल कोऑर्डिनेट कितना है वन। तो ये क्या हो जाएगा, मैं इसको लिखूंगा three minus one i cap plus y two minus y one, five minus two, five minus two कितना होगा, वाई टू मतलब ये final position of y axis, initial position of x axis. मैंने इसको लिखा five minus two j cap, alright. इसे जब हम आगे सॉल्व करेंगे, इतना सिंपल सा है ये, इसको सॉल्व करके मैंने नीचे लिखा तो मुझे ये जो पोजीशन वेक्टर है वो क्या मिला, वो मुझे मिला two i cap plus three j cap, फटा पोस्टर निकला hero. This is called as vector representation of position. यहां से यहां जाने वाली गाड़ी की ये पोजीशन वेक्टर है, यहां से यहां ये जाने वाली गाड़ी की क्या है, ये पोजीशन वेक्टर है, ठीक है। जैसे सर यहां से क्या इंफॉर्मेशन मिलती है, अभी बहुत जरूरी, मतलब सौ बात की एक बात यहां पे है बच्चों। यहां से मुझे क्या इंफॉर्मेशन मिल रही है, मैं इसको थोड़ा ऊपर ले लेता हूं क्योंकि जरूरी बात इतनी बॉटम में नहीं लिखा जाती कभी। इसको हमने थोड़ा ऊपर लिखा, यहां पे डाल दिया इसे, ठीक है। तो ये जो है इसके ऊपर फोकस हमने किया, A B vector is equals to two i cap plus three j cap. अब ये देखने से तो कुछ समझ में नहीं आ रहा कि लेंथ कितनी है इस वेक्टर की और एंगल कितना है। इसके अंदर छुपा है वो बात। इसके अंदर जब हम इसको सॉल्व करेंगे, रैपर के अंदर चॉकलेट है, चॉकलेट निकालना मतलब इसका आंसर निकालना, डिस्टेंस और इसका एंगल। तो ये पैकिंग के अंदर है। अभी मैग्नीट्यूड, इसके अंदर क्या छुपा है, मैग्नीट्यूड, और इसके अंदर छुपा है डायरेक्शन, ठीक है। हमने पहले पोजीशन वेक्टर को रिप्रेजेंट किया, ठीक है, two i cap plus three j cap से। ये वाला फॉर्मूला हमने यहाँ पे यूज किया। मैं जब एक्चुअल क्लास होगी तब इसको और डिटेल से इसके ऊपर लाइट डालूंगा, प्रकाश डालूंगा, ठीक है। मुझे जरा बताओ यहां से अगर तुम आंसर निकालते हो, मैंने पूछा कि तुम दसवीं कक्षा में हो अभी, लेट से ए टू बी का डिस्टेंस कितना है, तुमने किया x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर, कितना आएगा जरा रफ में करके दिखाना। ये वही आंसर यहां से मैं निकाल के दिखाऊंगा मैग्नीट्यूड का।
करके देखे क्या यहाँ से ये कितना आ रहा है, रफ में करूँ क्या मैं, बाद में मिटा दूंगा इसको। X two minus x one कितना है, थ्री माइनस वन कितना है ये टू, टू का square plus y two minus y one, कोई बताएगा कितना है y two minus y one? आंखें कमजोर हैं, फाइव माइनस टू करोगे कितना आएगा ये Three square.
Five minus two. Three.
तो ये ए बी का जो लेंथ है वो आ जाएगी four plus nine, that is root thirteen,
Nine. Thirty.
ठीक है, मतलब थ्री और चार के बीच में कुछ आ रहा है ये, ठीक है। तो आंसर याद रखना, यहां से अगर बचपन में निकालते तो आंसर क्या आ रहा था हमारा रूट थर्टीन, ठीक है। हमने इसको पहले वेक्टर फॉर्म में निकाला, लेकिन तुम मुझे इसका एंगल नहीं बता सकते।
Two.
टेंथ स्टैंडर्ड के इस फॉर्मूला से हमें एंगल नहीं मिलेगा, लेकिन हमारे ये रिप्रेजेंटेशन से एंगल भी मिलेगा और मुझे इसका मैग्नीट्यूड भी मिलेगा, ठीक है। तो बहुत जरूरी बात है बच्चों, इसको छोड़ना मत। ये देखो, इसका मैग्नीट्यूड मैं निकालता हूं, ये फॉर्म में लिखने का फायदा ये है कि यहां से हम मैग्नीट्यूड निकालेंगे और ये थ्रू आउट द टू ईयर ये हम यूज करने वाले हैं, ठीक है। मैग्नीट्यूड का फॉर्मूला अभी तो मैं डिराइव करके नहीं बता सकता, उसका एंड रिजल्ट तुम्हारे सामने मैं प्रस्तुत कर रहा हूं, ठीक है। इसका जब हम फॉर्मूला लिखेंगे मैग्नीट्यूड का, तो अंडर रूट में लिखना, आई कैप का कोएफिशिएंट कितना है टू, उसका स्क्वायर, प्लस जे कैप का कोएफिशिएंट कितना है थ्री, उसका स्क्वायर करो। लगभग इसके जैसा ही फॉर्मूला है, लेकिन ये रिप्रेजेंटेशन में कैसे करना है, under root of I cap का कोएफिशिएंट कितना है टू का स्क्वायर, जे कैप का कोएफिशिएंट कितना है थ्री स्क्वायर। ये लॉ ऑफ पैरेललोग्राम से मैंने लाया हुआ एक फॉर्मूला है, उसका बस एक फिल्टर फॉर्म मैंने तुम्हारे सामने रखा है। एक्चुअल क्लास में जब हम पढ़ेंगे तो ये फॉर्मूला भी आया कैसे है और इसके बहुत सारे एप्लीकेशन हम डिटेल में देखेंगे। अभी बस इतना जान लेते हैं कि इसका महत्व क्या है और कैसे कनेक्ट किया हमने इसके हमारे प्रीवियस कॉन्सेप्ट से। तो ये कितना आएगा, सेम रूट थर्टीन ही आना चाहिए। ये आया four plus three square is root nine, तो ये हो गया रूट थर्टीन, देखो आया, ठीक है। हमें और एक चीज निकालनी है, पोजीशन वेक्टर है ना, तो इसका मैग्नीट्यूड तो निकाल लिया आपने सर, डायरेक्शन भी निकाल सकते हो क्या यहां से? मतलब ये कितने एंगल पे ये गाड़ी चल रही है वो आसानी से निकाल सकते हो क्या यहां से? हम कहेंगे बिल्कुल निकाल सकते, देखते जाओ मेरे साथ बस, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बड़ी सिंपल सी बात है, वेरी बेसिक अंडरस्टैंडिंग है, बहुत फाउंडेशन वाली बात कर रहे हैं हम यहाँ पे। हम अभी डायरेक्शन निकालते हैं यहाँ से, ठीक है। अभी डायरेक्शन के लिए थोड़ा जस्ट विजुअलाइज करना, बहुत ज्यादा नहीं है, ठीक है। यहाँ पे अगर इस वेक्टर को हम ड्रॉ करें, इसका मतलब क्या है कि इस वेक्टर को अगर ग्राफ से थोड़ा विजुअलाइज करो, ये जो लिखा है हमने two I cap plus three J cap, actual में ये देखोगे तो ये एक्स डायरेक्शन में टू यूनिट इसका मैग्नीट्यूड है। याद करो मैंने बोला था आई कैप मतलब क्या है, एक्स डायरेक्शन की क्वांटिटी, वो कितनी है मैग्नीट्यूड वाइज टू, राइट, ठीक है। तो ये टू मैग्नीट्यूड का मैंने एक कुछ लाइन यहाँ पे ड्रॉ की। थ्री जे कैप का मतलब क्या है, थ्री जे कैप मतलब वाई डायरेक्शन में थ्री यूनिट चला है ये कुछ, एक्स डायरेक्शन में टू यूनिट चला, वाई डायरेक्शन में थ्री यूनिट चला।
पाइथागोरस तो सबको आता है, हमें ये एंगल निकालना है ना थीटा, मतलब ये भी तो थीटा ही होगा ना। अगर ये थीटा है तो ये भी तो थीटा ही होगा, उसी का तो रिप्रेजेंटेशन यहाँ पे बता रहा हूँ, right. So this is 2, this is 3। कोई मुझे टैन थीटा का फॉर्मूला बताइए। अभी राइट एंगल ट्रायंगल है ना, यहाँ से अगर तुम टैन थीटा देखोगे, टैन थीटा का क्या फॉर्मूला हुआ करता था? वो अपोजिट अपॉन कुछ,
Perpendicular
Upon Opposite side upon hypotenuse.
ठीक है, अपोजिट अपॉन बेस या आप, हाँ हाइपोटेनियस नहीं आएगा, अपोजिट अपॉन बेस या कोई परपेंडिकुलर अपॉन बेस कहता है, या परपेंडिकुलर एडजस्ट, जो कुछ कहो, मतलब सामने वाली साइड अपॉन एडजेसेंट साइड। तो ये कितना हो जाएगा, थ्री बाय टू। तो यहाँ से मुझे एंगल मिल जाएगा theta is equals to tan inverse of three by two. इसको सॉल्व करने की जरूरत नहीं, कोई सॉल्व करने को वो लगाएगा भी नहीं, क्योंकि लॉग टेबल से ये सॉल्व होता है। लॉग टेबल इस कॉम्पिटिटिव एग्जाम में एक तो प्रोवाइड किए जाते हैं जेई में, जेई के लिए, नीट के लिए तो प्रोवाइड नहीं करते, तो ऑप्शन में इस प्रकार के, आ, ऑप्शन हमें दिखेंगे, ठीक है। ऑल राइट, तो हमने रिप्रेजेंटेशन देखा, two I cap plus three J cap ऐसे लिखा जाता है, पोजीशन वेक्टर इसे कहते हैं, वो पोजीशन बताता है। और यहाँ से दो इंफॉर्मेशन हम निकाल सकते हैं, magnitude as well as direction. तो कोई एक सर ने फॉर्मूला यूज करके उसका मैग्नीट्यूड निकाला और बिना फॉर्मूला यूज करे कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग से सर ने हमें अभी theta, that is angle between the horizontal line and its position निकालने का तरीका हमें बताया, ठीक है। हम और एक एप्लीकेशन देखते हैं इसका, हम इसका एक और एक एप्लीकेशन देखते हैं बहुत ही शॉर्ट इसमें, ठीक है। ऑल राइट, आगे आए हम। अभी दो वेक्टर की एडिशन कैसे होती है देखना, ये तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। मैं कुछ पेजेस ऐड कर लेता हूँ, ये और एक पेज लगेगा और एक पेज लगेगा। Let me see the time, time is sufficient, 10 minutes more, then we'll wind up the class. Example number 4, चार एग्जाम्पल चार कॉन्सेप्ट, और पढ़ते भी यही सीक्वेंस है हम, ठीक है। एक एग्जाम्पल ले रहा हूं, यहां से मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं, देखो यहां पे कोई बॉक्स है, ठीक है, 2 केजी का, इसके ऊपर मैंने 1 केजी का बॉक्स रख दिया, टोटल कितना मास हुआ, ये है एम वन और ये है एम टू, टोटल मास कितना हुआ यहाँ पे बता सकता है कोई? Total mass, how much is the total mass? 3 KG. Very simple sir, क्या पूछ रहे हो ये सर, ये भी कोई सवाल हुआ क्या सर? राइट, सेकंड सिचुएशन में पूछता हूं, ठीक है, वहां से कंपेयर करेंगे कि क्या चल क्या रहा है भाई यहाँ पे। ये कोई एक बॉक्स है, ठीक है, इस बॉक्स को मैं यहाँ से टू न्यूटन का फोर्स लगा रहा हूँ और यहाँ से मैं थ्री न्यूटन का फोर्स लगा। टोटल फोर्स कितना लग रहा है ऑन ब्लॉक, कोई बता सकता है? Total force on the box
Five Newton. Five. Five Newton.
Five Newton.
Five Newton.
तुम कहोगे फाइव न्यूटन, वो गलत हो जाएगा।
Yes.
कैसे क्या, वही तो देखना है अभी। टू न्यूटन का डायरेक्शन देखो हॉरिजॉन्टल, थ्री न्यूटन का डायरेक्शन देखो वर्टिकल, और फोर्स कैसी क्वांटिटी है? वेक्टर क्वांटिटी है। वेक्टर को सीधा सीधा ऐड नहीं किया जाता, वेक्टर को ऐड करने का कुछ तरीका होता है, कुछ मेथड होती है, कुछ रूल्स होते हैं, वेक्टर एडिशन के कुछ रूल्स होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं ऐसा कहता, अगर मैं ऐसा कहता, let me take this as example three, मैं यहाँ पे एक जगह बना देता हूँ, कब फाइव न्यूटन कह सकते थे तुम लोग? यहाँ पे मैंने इसको थ्री बना दिया। सेकंड एग्जाम्पल में अगर मैं ऐसा लिखता कि यहाँ पे बच्चों दिया है एक ब्लॉक, सेकंड एग्जाम्पल में ब्लॉक दिया है, यहाँ पे लगाया है टू न्यूटन और मैंने लगाया है थ्री न्यूटन। तो अगर मैं पूछता कि टोटल फोर्स कितना मैंने लगाया है तो हम कहते फाइव न्यूटन, ठीक है, क्योंकि दोनों एक ही डायरेक्शन में है।
Five.
इसका मतलब है वेक्टर क्वांटिटी की एडिशन करते वक्त हमें कुछ चीजों का ध्यान रखना पड़ता है। तो इस यहां से मैंने एक कॉन्सेप्ट ओपन की जिसका नाम है vector addition of two vector, या सिंपल भाषा में इसको एडिशन ऑफ टू वेक्टर ये नाम से हम इसे पढ़ेंगे, एडिशन ऑफ टू वेक्टर्स, ठीक है। यहां पे हम एक लॉ पढ़ते हैं जिसका नाम होता है लॉ ऑफ पैरेललोग्राम, जिसका नाम होता है लॉ ऑफ पैरेललोग्राम, ठीक है। यहाँ पे एक फॉर्मूला हमें मिलेगा, ये फॉर्मूला मैं डिराइव नहीं कर रहा हूं क्योंकि लास्ट स्लाइड में मैंने बताया, क्योंकि ये टॉपिक डेमो क्लास का है, यहाँ पे सभी चीजें इतनी डिराइव करके बताई नहीं जा सकती। एक्चुअल टॉपिक में हम जब हमारे ओरिजिनल पेज से चलेंगे तब हम ये पढ़ेंगे। एक फॉर्मूला होता है A square plus B square plus two A B cos theta. इस फॉर्मूला से ये रूल है, ठीक है, this is a rule how to add two vectors, ठीक है। तो यहां पे हम देखेंगे इस फॉर्मूला को मैंने यहां कैसे लगाया और इस फॉर्मूला को यहां कैसे लगाओगे और करेक्ट आंसर इसका क्या होगा वो हम बात करते हैं अभी, ठीक है। बस इतना ही समझ लेंगे इस फॉर्मूला को कैसे लगाना है, बाकी डिटेल बातें हम इसकी कल करेंगे, ठीक है। यहां पे कोई मुझे बता सकता है क्या टू न्यूटन और थ्री न्यूटन को अगर मैं एक लाइन में लिखूं तो इनके बीच का एंगल जीरो डिग्री नहीं होगा? दो पैरेलल लाइंस के बीच का एंगल कितना होता है? जीरो डिग्री। तो यहां पे ये जो थीटा है हम जीरो डिग्री पुट करेंगे। कोई मुझे बताए कॉस जीरो कितना होता है?
कॉस जीरो कितना होता है?
One
वन होता है, राइट।
one
तो अब इस फॉर्मूला में मैं थोड़ा इसको जगह बना के नीचे कर दूं ताकि हम वहां पे चीजें बता सकें, ठीक है। तो यहाँ पे हम रिजल्टेंट को आर मान ले, क्या फोर्स एफ वन मान लेते, चलो टोटल फोर्स हम मान लेते एफ वन, तो वो आर की जगह पे हम एफ वन लिखेंगे। सिंबल कुछ भी हो सकता है, फोर्स के लिए एफ वन लिखेंगे, यहाँ पे जनरलाइज सिंबल आर लिखा है, उसकी चिंता नहीं करना। Is equals to under root, इसको ए मानो और इसको बी मानो और इस फॉर्मूला के अंदर डालो और फिर देखते फाइव न्यूटन आना चाहिए, जो बिना फॉर्मूला के हमने बोल दिया कि फाइव न्यूटन है, ठीक है। फॉर्मूला भी वही बोल रहा है। ए स्क्वायर कितना, मतलब टू स्क्वायर प्लस ये three square plus two A B, two into A कितना है टू, बी कितना है three into cos zero degree कितना वन, ठीक है। तो जब हमने इसको सॉल्व किया तो ये कितना आया, two square plus three square plus two into two into three, right. ये जाना पहचाना फॉर्मूला है ना, it is like A square plus B square plus two A B को हम क्या लिखते हैं, it is nothing but nothing but A plus B का होल स्क्वायर नहीं होता क्या ये? क्या इस फॉर्मूला को हम टू प्लस थ्री का होल स्क्वायर नहीं लिख सकते अंडर रूट में? यस और नो?
yes
अरे भाई, A square plus B square plus two A B, यही तो हुआ, which is nothing but A plus B का होल स्क्वायर। रूट और स्क्वायर चला जाएगा, रूट और स्क्वायर चला जाएगा, कितना मिलेगा आंसर मुझे? फाइव न्यूटन। तो ये फॉर्मूला से five Newton answer आया है उसका, ठीक है।
five
अब ये थर्ड वाला एग्जांपल हम नेक्स्ट पेज पे लेकर जाते हैं, नीचे जगह बची नहीं है, यहाँ पे जगह क्रिएट कर सकते हो सर, आप चाहो तो कर सकते हो। यहाँ पे हम इसको छोटा करेंगे यहाँ से। अभी थर्ड जो जिसका सबसे इंतजार था हमें, यहाँ पे हम देखते हैं। यहाँ पे पहले एंगल फाइंड आउट करेंगे। ये टू न्यूटन यहाँ पे है, थ्री न्यूटन ऊपर जा रहा है, तो इसके स्टार्टिंग पॉइंट से जोड़ देंगे। ऐसा चलता है कि दो वेक्टर को नजदीक लेकर आ सकते हो, वो कहीं पे भी खड़े हो उसको नजदीक लेके आ सकते हो। तो ये टू न्यूटन इधर जा रहा था, ये यहाँ पे दिखाया, थ्री न्यूटन ऊपर जा रहा था उसको यहाँ दिखा दिया। इनके बीच में एंगल कितना है बच्चों? और इस Force को हम F2 मान ले क्या थोड़ी देर के लिए, और फिर हम देखते हैं इसका आंसर क्या आता है।
ninety degree.
तो हमें पता चलेगा कि दो वेक्टर अगर परपेंडिकुलर किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर लगते हैं तो नेट फोर्स इसके ऊपर कितना लगेगा। तो अंडर रूट में अभी डायरेक्टली फॉर्मूला में लिख देता हूँ, ये वाला फॉर्मूला मैं यूज कर रहा हूँ। ए को मैं टू न्यूटन मानता हूँ, बी को मैं थ्री न्यूटन मानता हूँ, उल्टा भी मान सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Two square plus three square plus two into three into two into, मुझे बताओ कॉस नाइन्टी कितना होता है? How much is cos ninety?
हाँ, कॉस जीरो भी वन, कॉस नाइन्टी भी वन, वाह वाह।
Zero zero zero.
Two upon root three, two upon root three.
Cos ninety zero होता है, कॉस नाइन्टी डिग्री इज जीरो, ठीक है। तो ये पूरी की पूरी टर्म क्या हो गई, जीरो हो गई। आंसर में क्या मिलेगा, टू स्क्वायर अंडर रूट में प्लस थ्री स्क्वायर। सो हमारा आंसर मिल जाएगा in this situation, this is four plus nine that is root thirteen newton. तो दो वेक्टर जब परपेंडिकुलर होते तो आंसर कितना आया हमारा, रूट थर्टीन न्यूटन। अगर दो वेक्टर्स पैरेलल थे उनकी एडिशन देखिए हमने कितने आई, फाइव न्यूटन। रूट थर्टीन मतलब कितना होगा लगभग, three square is nine, four square is sixteen. थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं आंसर है थ्री पॉइंट फोर न्यूटन। कितना है आंसर ये, थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं थ्री पॉइंट फोर न्यूटन है, एग्जैक्टली नहीं अप्रोक्सीमेटली मान रहे हैं हम, ठीक है। सही भी बात है यार। देखो ये ऑब्जेक्ट को एक ही डायरेक्शन में दोनों फोर्स लगा दो। इस ऑब्जेक्ट को मैं अगर ये स्क्रीन बंद कर दूं, यहाँ पे सिर्फ बड़ा दिखा, ये ऑब्जेक्ट को दो फोर्स, एक टू न्यूटन एक थ्री न्यूटन, एक ही डायरेक्शन में लगा रहा हूँ, ठीक है। तो टोटल फोर्स कितना लग रहा है, फाइव न्यूटन। सही बात है, ज्यादा फोर्स लग रहा है। अगर मैं इसको नीचे से फोर्स लगाऊं थ्री न्यूटन और इधर से टू न्यूटन लगाऊं, ठीक है, तो ऑब्जेक्ट कहाँ जाएगा, ऑब्जेक्ट थोड़ा ऊपर टेढ़ा जाएगा ऐसा, ठीक है। If I write it in this way, let me share this screen. इसका मोशन कहाँ होगा, इसका मोशन तो सामने ही चला जाएगा, फाइव न्यूटन से तेज तर्रार चलेगा फाइव न्यूटन से। ये वाला ऑब्जेक्ट कहाँ चलेगा, थ्री न्यूटन उसको ऊपर पुश कर रहा है, टू न्यूटन उसको यहाँ पुश कर रहा है, तो एक्चुअली ये कहाँ जाएगा, ये थोड़ा इधर नहीं आएगा क्या, ठीक है। तो फोर्स के डायरेक्शन से इसका डिस्प्लेसमेंट भी अलग होता है और मैग्नीट्यूड भी अलग होता है। सो नेट फोर्स इस ऑब्जेक्ट के ऊपर जो लगेगा, जिसको हम साइंटिफिकली कहते हैं resultant, this is the next discussion point, resultant. Two newton और थ्री न्यूटन का मिला के जो फोर्स लगा है दैट इज थ्री पॉइंट फोर न्यूटन, इसको हम कहेंगे this is resultant force. This is called as resultant of two vectors. दो वेक्टर का रिजल्टेंट क्या आया यहाँ पे, थ्री पॉइंट फोर न्यूटन। यहाँ पे दो वेक्टर का रिजल्टेंट क्या आया, फाइव न्यूटन। फिर ऑब्वियस क्वेश्चन आएगा, सर थ्री फोर्स होंगे तो, चार फोर्स होंगे तो, दो फोर्स तक ही हमें इस प्रकार की सिचुएशन दी जाएगी, ज्यादा से ज्यादा तीन फोर्स दिए जाएंगे, वो भी परपेंडिकुलर रहेंगे। तो दो फोर्स के लिए ये फॉर्मूला है, तीन फोर्स के लिए ऐसा कोई फॉर्मूला नहीं है, ना चार फोर्स के लिए है। दो फोर्स मतलब दो वेक्टर, फोर्स कहना ठीक नहीं होगा, दो वेक्टर के लिए ये फॉर्मूला है। दो वेक्टर दिए होंगे, उनके बीच का एडिशन करने के लिए ये फॉर्मूला है। अगर इतना समझ आ गई तो ये लास्ट क्वेश्चन करके हम टाटा बाय बाय कर देंगे आज के लेक्चर को। वही सिचुएशन है, वही सिचुएशन है, यहाँ पे थ्री न्यूटन है और यहाँ पे मैं लगा रहा हूँ टू न्यूटन, तो मुझे नेट फोर्स या टोटल फोर्स, नेट या टोटल फोर्स कितना लगेगा, कोई मुझे बताएगा क्या?
फॉर्मूला ये यूज करना है, मैं बता रहा हूँ, under root of A square plus B square plus two A B cos theta. कोई बता सकता है थ्री न्यूटन और टू न्यूटन के बीच में कितना एंगल है? थ्री न्यूटन और टू न्यूटन के बीच में कितना एंगल है? How much is this theta?
One eighty. One eighty.
180। बस उतना Put करना है और वैल्यूज हमें पुट करनी है, तो रिजल्टेंट हमें यहाँ से मिलेगा, या इसको एफ थ्री फोर्स हम कहें क्या, इसको हम कह देते हैं F three force, F three net force that is F three.
One eighty degree.
A किसको मानना है? इसको ए मानता हूँ, इसको बी मानता हूँ। Three square plus two square plus two into three into two. अभी कौन बताएगा कॉस वन एटी डिग्री कितनी असतं मित्रा? How much is cos one eighty degree दोस्तों? How much is cos one eighty degree? वो होता है माइनस वन, ठीक है। Cos one eighty degree is minus one, तो यहाँ पे माइनस वन लिख दो। तो एफ थ्री फोर्स जो मिलेगा that is under root of three square plus two square, ये माइनस यहाँ plus minus minus two into three into two, it is nothing but A square plus B square minus two A B. क्या होता है ये? ये आइडेंटिटी को कैसे लिखते हैं हम? A square plus B square minus two A B, क्या होती है आइडेंटिटी?
B A minus B.
A minus B का whole Square.
Minus B.
Yes, so ये एफ थ्री को हम अंडर रूट में लिख सकते हैं। ए कितना है? थ्री माइनस टू, इसका होल स्क्वायर और ये अंडर रूट में। It is nothing but simply subtraction, three minus two that is one newton. मतलब दो वेक्टर एक दूसरे के अपोजिट है तो सब्ट्रैक्शन कर दो, जो हम रेगुलर करते हैं थ्री माइनस टू। दो वेक्टर सेम डायरेक्शन में है तो ऐड कर दो थ्री प्लस टू। अगर दो परपेंडिकुलर है तो under root of three square plus two square. ये यहां से हमें पता चला। तो मैक्सिमम फोर्स कितना लग रहा है वो हम बता सकते हैं। अभी हम तीन सिचुएशन को यहां पे फिर से देखेंगे तो ये टू न्यूटन था, ये थ्री न्यूटन था, तो ये एफ वन कितना मिला हमें? फाइव न्यूटन। फिर सेकेंड सिचुएशन में हमने यहाँ पे लगाया थ्री न्यूटन और यहाँ पे लगाया टू न्यूटन, तो एफ टू कितना मिला हमें? लगभग थ्री पॉइंट फोर रूट थर्टीन। तीसरी सिचुएशन में हमने देखा यहाँ पे थ्री न्यूटन लगाया, यहाँ पे टू न्यूटन लगाया, तो रिजल्टेंट फोर्स इस बॉडी के ऊपर, इस बॉडी के ऊपर और इस बॉडी के ऊपर कितना लग रहा था? ये five newton, three point four newton and one newton. ठीक है, मतलब यहाँ से पता चला कि दो वेक्टर क्वांटिटी सेम डायरेक्शन में हो तो रिजल्टेंट मैक्सिमम होता है, और वेक्टर क्वांटिटी एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में हो तो रिजल्टेंट कुछ मिनिमम होता है। ठीक है, कोई पूछेगा सर अगर दो वेक्टर है थ्री न्यूटन और टू न्यूटन, इसके बीच में एंगल थर्टी डिग्री दिया है तो कैसे करोगे? वहां पे थीटा की जगह पे थर्टी डिग्री पुट कर देना।
cos thirty degree, और यहाँ से वो आंसर आ जाएगा। बाकी बातें बच्चों हम कल के लेक्चर में पढ़ेंगे, और तब तक के लिए तुम लोग अपना ऐप डाउनलोड करो जल्दी से, ये वाला ऐप डाउनलोड करो, ताकि ये जो आज के नोट्स हैं वहाँ पे मैं अपलोड कर देता हूँ ग्रुप के ऊपर ऐड करके। ये Play Store में जाके डाउनलोड करना, ठीक है। और किसी को कांटेक्ट करना है, कांटेक्ट सेव करोगे तो लिंक जल्दी ओपन होगी, ठीक है। जो लिंक मैं शेयर कर रहा हूँ व्हाट्सएप ग्रुप के ऊपर, वो जब कांटेक्ट सेव होते हैं तभी ओपन होती है। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर किसी को कॉल करना है तो मुझे डायरेक्टली कांटेक्ट करो, there is no middle man, directly मेरे से बात होगी। Nine four two three nine zero seven two five six, that's my number, do call me. आज की क्या तारीख है? सत्रह, अठारह, उन्नीस और दो दिन डेमो क्लास चलेगी, देन डेमो क्लास के दरवाजे हो जाएंगे बंद, एडमिशन विल ओपन, ठीक है। Thank you, bye bye, take care बच्चों, Bye bye.
Thank you sir. Bye. Bye.